Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज है सैटरडे नाइट और मैं हूँ Simran Sahni night owl army की लीडर। तो all my night owls, how are you all? सबसे पहले तो मुझे ये बता दो कमेंट सेक्शन के अंदर एंड देन टेल मी कि क्या आपने एक्टिव एंड प्रो मोड में पढ़ना शुरू कर दिया, क्या आपने बहुत ध्यान से प्रो फॉर्म में अपनी स्टडी शुरू कर दिया है या नहीं। तो अगर नहीं करी है तो आज दिन है आपके पास, आज आप वो करना शुरू कर दोगे अपनी प्रो फॉर्म में, सारे नाइट आउल्स एक्टिव हो जाएंगे सैटरडे से आज से एंड अर्ली राइजर्स कल सुबह चार बजे से, ठीक है। तो all the night owls, all the early risers, tenth वाले ट्वेल्थ वाले, guys this is the time, ठीक है। जो हम कहते हैं ना प्रो फॉर्म में आना है, प्रो फॉर्म में आना है, ये वो समय है हमारा। बाद में नहीं आना है हमें प्रो फॉर्म में, बाद में तो प्रो फॉर्म में मूवीज़ देखेंगे हम, अभी प्रो फॉर्म में आपको अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करनी है full without thinking anything guys. This is your active mode. आज से ऑन कर दो। जो बच्चे अच्छे से पढ़ रहे थे अभी तक वेल एंड गुड है, वरना आज सैटरडे नाइट है, डेट शीट आने के बाद ये हमारी term2 की प्रिपरेशन की सेकेंड सैटरडे नाइट है and it's a request from your night owl army leader that आज से सभी बच्चे एक्टिव स्टडीज स्टार्ट कर देंगे अपनी। Tenth students you are having one month, कल सत्ताईस है एंड देन सत्ताईस से ही आपके पेपर शुरू हैं। You are just having one month, give your hundred percent, even one thousand percent and start studying. तो आज बेस्ट है आपके लिए, आज रात से आप स्टार्ट कर दोगे। अगर आप नाइट आउल हो तो सैटरडे स्टडी नाइट से, अर्ली राइजर हो तो कल सुबह जल्दी उठ के स्टार्ट द बैटल, ओके। अगर आप ट्वेल्थ में हो you have little bit more time, one month से थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम है, बट अभी आप लोगों के लिए कुछ न्यू चीज़ें भी आई हैं तो उन सबको हमें कवर करते हुए चलना है। तो इसलिए tenth and twelfth students without wasting any time we will start our studies, ठीक है।
तो बिफोर टॉकिंग
तो अभी to the board student, board वाले नाइट आउल्स, एक मिनट बस ज़रा मुझे जो है हमारे न्यू नाइट आउल्स से बात करने दो, जो अभी अभी, अ, फ्रेश बैच है नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में आए या सिक्स टू एट के स्टूडेंट। तो आप लोगों को बहुत देर तक पढ़ाई नहीं करनी है, वो तो अभी आपके बोर्ड वाले जो भाई बहन है ना, बड़े दीदी भैया हैं आपके, उनको बहुत अच्छे से पढ़ना है आज से, क्योंकि उनके बोर्ड एग्जाम्स आने वाले हैं। आपका क्या है, आपकी अभी स्टार्टिंग है तो आप जल्दी सो जाना टाइम से, ठीक है, इलेवन ओ क्लॉक इलेवन थर्टी तक। और आज सैटरडे नाइट को कैसे यूटिलाइज करोगे कि आज सोने से पहले या सुबह जल्दी उठ के जो अर्ली राइजर हैं वो क्या करेंगे, अपना कोई एक चैप्टर डिसाइड करके उसको अच्छे से रीड ज़रूर करेंगे। This is your task, new night owls and new early birds. अब आते हैं सारे बोर्ड स्टूडेंट्स पे।
अब आते हैं
तो गाइस मेरे सारे नाइट आउल्स अर्ली राइजर्स जिनके बोर्ड एग्जाम आने वाले हैं, डेट शीट यहाँ सामने आपको दिख रही है, ये टेंथ की है, ट्वेल्थ की मेरे दूसरे स्टडी रूम में है। तो गाइस यही समय है आपका बहुत अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए। एक बात बता रही हूँ, अभी जो आप पढ़ोगे इस समय पे, जितना आप अपने माइंड में जो है अपना जितने भी चैप्टर्स का इनपुट जो है यहाँ पे फीड करोगे उतना आपके लिए बेटर है। कुछ समय बाद आपके एग्जाम है, जितना इस समय में पढ़ोगे वो आपको याद रहेगा, जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे वो आपको हेल्प करेंगे। यही समय है आपको अपने लिए अच्छी परसेंटेज स्कोर करने के लिए, अपना बेस्ट स्कोर करने के लिए।
मेहनत करने के लिए, ठीक है। तो ये बाद में नहीं आएगा आपके पास टाइम, तो आज से ही this is our Saturday night wake up call हम अच्छे से पढ़ने के लिए, ठीक है।
आपके पास स्टार्ट
और अब तो वैसे ही हम अपना आज सैटरडे नाइट है, हम अपने नाइट ऑल मोड में, हम अपने प्रो मोड में एक्टिव हो जाएंगे। अर्ली राइजर्स अपने प्रो मोड में एक्टिव हो जाएंगे। होपफुली आप आठ बजे से पढ़ने बैठ गए होंगे नाइट ऑल्स, और सुबह चार बजे तक, पाँच बजे तक अर्ली राइजर्स उठ जाएंगे। तो आपको पता है अब आप अपने प्रो मोड में हो। हम नाइट ऑल्स क्यों बने, क्यों बने थे हम नाइट ऑल्स स्टार्टिंग से ही, कि भैया रात को जो है कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होता, बाहर कोई शोर नहीं है, घर में किसी की आवाज़ नहीं है, हम अपना फोकस से पढ़ाई करेंगे। अर्ली राइजर्स सुबह भी कोई ज़्यादा हाँ डिस्टर्बेंस नहीं होती, हम सुबह उठ के पढ़ें। You are in your pro mode now और आपको पढ़ना शुरू करना है। तो एक बाहर से तो आप लोगों को कोई आवाज़ नहीं आ रही है, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं आ रहा है यहाँ पे स्टडीज़ करते हुए, बट एक जो अंदर का भी डिस्ट्रैक्शन होता है ना, हमारा एक अंदर से जो शोर आता है, हमारे दिमाग में जो शोर चलता है, समझ गए नाइट आउल्स, सारे नाइट आउल्स, सारे के सारे अर्ली राइजर, आज सैटरडे नाइट को ही ये बात समझ लो। और आज से जब तक ये आपका एग्जाम शुरू नहीं होता, जो डेट शीट पे मेंशन है, तब तक इस बात को ध्यान रखना। बाहर का डिस्ट्रैक्शन तो किल कर दिया है, बट वो जो अंदर से एक डिस्ट्रैक्शन आता है, जो एक अंदर से शोर आता है, उसको भी आज आपको किल कर देना है कि जिस समय पे आप पढ़ रहे हो आपके मन में कोई शोर ना चल रहा हो, आपके मन में कोई बात ना रही हो, आपके मन में बस ये बात हो कि अगर ये चैप्टर मेरे सामने खुला है तो इसमें क्या चल रहा है एंड मुझे इस चैप्टर को जल्दी कंप्लीट करना है, इसकी रीडिंग कर ली है तो इसकी वीडियो समझनी है, वीडियो से समझ लिया है चैप्टर तो इसके अच्छे से क्वेश्चन आंसर्स पढ़ने हैं, क्वेश्चन आंसर्स पढ़ लिए हैं तो एक ऐसी अपने आप को प्रो फॉर्म में क्रिएट करना है कि मैं क्वेश्चन आंसर्स आंसर भी कर पाऊँ। वो कब होगा, जब सैम्पल पेपर्स करेंगे। तो समझ गए आप, बाहर का डिस्ट्रैक्शन तो आप अपने प्रो मोड में आके हटा दोगे कि बाहर से कोई आवाज़ नहीं आ रही है, नाइट और रात को पढ़े, अर्ली राइजर सुबह पढ़े, बट जो एक अंदर से डिस्ट्रैक्शन आता है उसको भी आज सारे सैटरडे नाइट को सब ही किल कर देंगे और अपनी एक्टिव स्टडीज़ स्टार्ट कर देंगे। तो सबसे पहले टेंथ के सारे के सारे नाइट आउल्स, अब one month you are having direct आपके पास कल से वन मंथ होगा आपकी स्टडीज़ करने के लिए अपने बेसिस पे।
ओके ठीक है।
Even will create new plans also last month का हमारा, बट अपने बेसिस पे आज एक चैप्टर आप अपना डिसाइड करो, अपना कोई एक सब्जेक्ट डिसाइड करो, मुझे भी बता सकते हो कमेंट सेक्शन पे, एंड स्टार्ट स्टडिंग। जितनी देर पढ़ना है उतनी देर पढ़ो, कल संडे है, आपको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, जितनी देर पढ़ना है पढ़ो, सो एंड सो कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करो, पढ़ने वाले हो उतने ही फोकस से फुल मंथ आपको पढ़ना है।
आज एंड
And same goes on with the class twelve students, ठीक है। तो क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स भी वैसे ही अपनी term2 को प्रायोरिटी पे रख के सबसे पहले अपने term2 के लिए अपने बेस्ट स्कोर करने के लिए प्रिपरेशन करते रहो, एंड बाकी बातें हम धीरे धीरे डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है।
ये हमारी
term2 की डेट शीट अनाउंस होने के बाद सेकंड सैटरडे नाइट है, इफ यू गाइज रिमेंबर, ठीक है। तो ये हमारी सेकंड सैटरडे नाइट है और आज हम सिलेबस कंप्लीशन का मैं आपको कह रही हूँ कि बाई चांस अगर आपका कोई सिलेबस कहीं से कंप्लीट नहीं था, ट्वेल्थ स्टूडेंट, टेंथ स्टूडेंट्स, कुछ भी जो पीछे चल रहा था, मेक श्योर कि वन वीक तक आप उसको बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लो, क्योंकि जो नेक्स्ट सैटरडे नाइट होगी हमारी, अगले हफ्ते की जो सैटरडे नाइट है, वहाँ से हम अपनी रिवीजन सीरीज जो है उनको शुरू कर देंगे। We will be doing back to back revisions of our chapter, and even मैंने जो है कुछ सब्जेक्ट्स के रिवीजन बैचेस ऑन भी कर दिए हैं। मैंने ट्वेल्थ इंग्लिश स्टूडेंट्स आपका रिवीजन कराना स्टार्ट करा दिया है, टेंथ के भी सभी क्लासेस के सभी सब्जेक्ट्स का रिवीजन स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप ये मान के चलो कि नेक्स्ट सैटरडे से हमारे सभी रिवीजन बैचेस ऑन हो जाएंगे।
हर एक चैप्टर के 25, 30 important long answer, short answer, I will be telling you how to learn them, how to make answers yourself and revisions of chapters, everything will be doing from the next Saturday night. तो इस सैटरडे नाइट तक ये पूरा वीक आपके पास है, जो भी आपका कोई भी सिलेबस में कहीं भी कुछ पीछे चल रहा था उसको अप टू द मार्क लेकर आओ, उसका सिलेबस कंप्लीट करो एंड नेक्स्ट सैटरडे नाइट से हम रिवीजन टेक्निक्स पे फोकस करेंगे। तो ये सैटरडे नाइट क्या है आपकी, जो भी कोई सब्जेक्ट का कोई चैप्टर अगर आपका आज बच रहा था, कोई अधूरा है, उसको कंप्लीट करने में आज स्टार्ट हो जाओ, ठीक है। चाहे आप इलेवेंथ में हो, चाहे आप टेंथ में हो, चाहे आप ट्वेल्थ में हो, अपने बोर्ड के लिए जो चैप्टर आपका अभी बच रहा था आज उसको कंप्लीट करो। अगले सैटरडे नाइट से हम फोकस करने वाले हैं अपने रिवीजन पे। एंड आज के सैटरडे नाइट पे जैसे कि आपको अपना चैप्टर कंप्लीट करने से पहले सोना नहीं है और बिल्कुल उसे फाइनली कंप्लीट कर देना है, अर्ली राइजर सुबह के कंप्लीट करेंगे, तो हम लॉन्ग आवर्स स्टडी करने वाले हैं इस सैटरडे नाइट को। तो जब हम लॉन्ग आवर्स स्टडी करते हैं तो डेफिनेटली हमें थोड़ा सा बीच में ब्रेक भी लेना चाहिए। तो सैटरडे नाइट है आज, तो आप डेफिनेटली अपना ब्रेक लेना है। जब ब्रेक लोगे तो मुझे भी बता सकते हो। इवन मेरे को भी बहुत सारा वर्क करना है, आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ के लिए सभी क्वेश्चन रेडी करने हैं, तो I will also do the work. और तुम भी अपना सैटरडे नाइट को पढ़ाई करो एंड बीच बीच में ब्रेक्स लेते रहना। जैसे कि अगर आप एट टू टेन का एक सेशन लगा रहे हो तो ten to ten thirty break ले लेना, या फिफ्टीन मिनट्स का ट्वेंटी मिनट्स का ब्रेक लेना। एंड जब भी दस पंद्रह मिनट का जब आपका खुद से मन करता है ब्रेक लेने का, कुछ स्पेशल नहीं है कि हाँ इतने टाइम पे आपको ब्रेक लेना है, गए वन एंड हाफ आवर हो गए और आपको you are feeling that you need some break, तो टेन फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक जो है आप डेफिनेटली ले सकते हो, बट उसे एक्सीड मत करना।
तो ऐसा कुछ वन आवर हो वाइल you are
ब्रेक टाइम में go grab a snack for you, क्योंकि पढ़ते पढ़ते हम सबको बहुत भूख लग जाती है, तो definitely go and grab a snack for you.
break
कुछ भी आपको खाना हो, एक ब्रेड मलाई और ब्रेड मक्खन तो हमारा चलता ही है, ठीक है। बाकी नाइट आउल्स आजकल मैंने देखा है कि, अम, चिप्स भी खा सकते हैं, नो प्रॉब्लम यार। थोड़ा सा एक टेन रुपीज़ वाला जो पैकेट होता है ना, बहुत ज़्यादा नहीं खाना है कि भैया पूरा पैकेट खत्म कर दिया, नहीं, थोड़ा सा एक चिप्स का पैकेट खा लिया, एनीथिंग, कुछ थोड़ी सी नमकीन खा ली, बिस्किट खा लिए, एनीथिंग जो आपको खुद से अच्छा लगता है मुझे बता दो, जो आपको अच्छा लगता है तो ना खाना, कुछ भी अपना स्नैक लेना और साथ में अपनी पढ़ाई को एक वाइब के साथ अपनी फोकस तरीके से एक्टिव मोड में स्टडीज़ ऑन कर दो, ठीक है।
कुछ अच्छा लगता बहुत अच्छी वाइब के
तो जैसे कि मैंने आपको कहा है अब प्रो मोड हमारा ऑन हो चुका है, ठीक है। आज से आपका प्रो मोड ऑन है, आज से सभी नाइट ऑल सभी अर्ली राइजर्स का प्रो मोड ऑन हो जाएगा। आज की सैटरडे स्टडी नाइट बहुत ज़्यादा स्पेशल है। नेक्स्ट सैटरडे स्टडी नाइट को मैं पूछूंगी आप लोगों से कि क्या वो कंप्लीशन वाला प्रोसेस कंप्लीट हो गया है या नहीं, और जो बच्चे ऑलरेडी सारा सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं तो आप आज से ही अपने रिवीजन सीरीज शुरू कर दो। काफ़ी सारे चैप्टर्स के मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं, एस एस टी के भी करे हैं, इंग्लिश के भी करे हैं। Go check out my channel and start studying, ठीक है। तो now I am going all the night owls, once again give me your attendance. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। And with this bye bye, take care, best of luck, happy Saturday night. Focus तरीके से पढ़ना, अच्छी तरीके से पढ़ना।
बहुत प्रो।
तो with this bye bye, take care, best of luck. मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो।